यारो मुझे बहुत गर्मी लग रही थी, मैंने एसी को ऑन किया। एसी को ऑन करने के बाद बिस्तर पे बैठा, मुझे गर्मी फिर से लगने लगी। मैंने एसी को चालू ज़्यादा तेज़ कर दिया, फिर भी लगने लगी। मैं बाहर चला गया, बाहर जाके इलेक्ट्रिशियन हूँ, मुझे पता है क्या प्रॉब्लम होनी चाहिए। यहाँ पर कंप्रेसर चालू हो गया। यहाँ पर ये देख सकते हैं पाइप ठंडी नहीं हो रही, वोल्टेज अच्छे आ रहे हैं। मुझे एक कोड मिला यहाँ पर सी फोर ट्वेंटी टू और एसी बंद हो गई। अब मैंने सोचा कि यूजर गाइड के अंदर देखा जाए क्या प्रॉब्लम है। यूजर गाइड को पूरा एनालाइज किया, अंदर से देखा क्या क्या इसके अंदर कोड है, तो इसको खोला, देखा C four twenty two refrigerant flow blockage error. यहाँ पर ब्लॉक यानी कि गैस खत्म। अब मुझे एक क्लैम्प मीटर लेना है, एसी को चालू करना है। क्लैम्प मीटर से हम चेक करेंगे। वन एम्पियर यहाँ पे एसी के अंदर आ रहा है, 220 वोल्ट कंप्लीटली कंप्रेसर चल रहा है। पांच एम्पियर होना चाहिए, एक एम्पियर ले रहा है, यानी कि हमारी एसी का जो गैस है वो खत्म हो चुका है, बिल्कुल काम की नहीं। अभी एसी की गारंटी है। मैंने कंपनी के सर्विस सेंटर को फोन किया, फोन करने के बाद आते हैं, देखते हैं, खोलते हैं, यहाँ अंदर देखते हैं, यहाँ पे ऑयल बहा हुआ देखने को मिलता है, यहाँ पे पाइप लीकेज है। ये पाइप नया लेके आते हैं, कंपनी की गारंटी के साथ में फ्री के अंदर काम हो जाता है। सात दिन का समय लगता है, पाइप लगता है, गैस चार्जिंग होता है, हमारी एसी एकदम कंप्लीट फ्री में।